दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि मेटेलिक पेंट पर compound यानी कि wax kaise किया जाता है। ये देखिए, ये हमारे पास compound है, ये थ्री एम का मरीन पेस्ट compound है। ये देख सकते हैं आप, three M marine paste compound, और इसकी एम आर पी है एक सौ तीस रुपये। थ्री एम का है ये। और पॉलिश भी हमारे पास है, पॉलिश भी लगाएंगे इसमें। ये थ्री एम की पॉलिश है हमारे पास, three M liquid wax, wax polish है। इसकी एम आर पी है एक सौ नब्बे रुपये। ये देखिए, three M premium liquid wax, clear coat safe, provide UV protection. तो सबसे पहले इसकी हमें सैंडिंग करनी है। सैंडिंग करने के लिए हम इसमें सबसे पहले हज़ार नंबर का रेगमाल इस्तेमाल करेंगे, वो भी हमें पानी के साथ में लगाना है, क्योंकि compound करने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है। जब तक हम पानी से रेगमाल नहीं लगाएंगे इसकी कटाई नहीं होगी। और यह रेगमाल इतना लगाना है कि इसकी पूरी चमक ख़त्म हो जाए। और दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो, अगर आप यूट्यूब पे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन भी जरूर ऑन कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको इसी तरह की पेंट और पॉलिश की वीडियो हमेशा मिलती रहती हैं। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो देखिए, अभी हमने हज़ार नंबर का पूरा रेगमाल लगा लिया है, इसकी हमने पूरी चमक ख़त्म कर ली है। अभी हमें इस पर लगाना है दो हज़ार नंबर का रेगमाल। दो हज़ार नंबर का रेगमाल भी हमें सेम प्रोसेस से ही लगाना है और यह रेगमाल हमें थोड़ा सा ज़्यादा लगाना है, क्योंकि सारी फिनिशिंग वाला काम दो हज़ार नंबर का ही रेगमाल करेगा। ये देखिए, दो हज़ार नंबर का रेगमाल है। इसको भी हमें उसी तरह से इस्तेमाल करना है जिस तरह से हमने हज़ार नंबर का रेगमाल लगाया है।
चेक मैन चार पर चार दिन पर पड़ी चेक मैन।
इसमें थोड़ा सा टाइम आपका ज़्यादा लगेगा, लेकिन आपको कटाई इसकी बराबर करनी है। और मैं आपको matalic paint के ऊपर यह compound करके दिखा रहा हूँ, बाकी आप किसी भी चीज़ के ऊपर कर सकते हैं। कलर आपका कोई भी हो, matalic paint हो या फिर कोई नॉर्मल पेंट हो या फिर कोई पॉलिश हो, जैसे मेलामाइन पॉलिश हो या फिर पीयू पॉलिश हो, उस पर भी सेम प्रोसेस से ही compound किया जा सकता है। तो चलिए मैं इस रेगमाल को पूरा लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह की इसकी फिनिशिंग हो गई है। तो देखिए, ये हमने अभी पूरा रेगमाल लगा लिया है और देख सकते हैं इसकी, इसमें हल्की हल्की शाइनिंग अभी आनी शुरू हो गई है। अभी इसका पूरा पानी सुखा लेते हैं। ये देखिए, हमने पूरा पानी इसका सुखा लिया है और देखिए इसमें शाइनिंग भी आनी शुरू हो गई है। अभी हमें इस पर compound लगाना है, वही जो हमने पहले आपको दिखाया था, थ्री एम का मरीन पेस्ट compound लगाना है इसके ऊपर। मैं ये आपको थ्री एम का मरीन पेस्ट compound दिखा रहा हूँ, बाकी compound बहुत से आते हैं मार्केट में, आप compound कोई भी ले सकते हैं। इस compound में पॉलिश भी मिक्स होती है, अगर आप पॉलिश इसके ऊपर से नहीं लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें compound और पॉलिश दोनों मिक्स होती हैं। बाकी एक दूसरा भी आता है, Rubbing compound भी आता है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत से compound आते हैं मार्केट में, आप उनका भी प्रयोग कर सकते हैं इसकी जगह पे। तो इसको पूरी लकड़ी के ऊपर हमें लगा देना है, पूरे पेंट के ऊपर लगा देना है और उसके बाद में कपड़े से इसको रगड़ना है। अगर आपके पास बफिंग मशीन है, बफिंग ग्राइंडर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप कपड़े से भी इसको रगड़ सकते हैं। कपड़े से थोड़ा सा आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा।
जितना दबा के आप इस पर कपड़ा रगड़ेंगे इसकी फिनिशिंग उतनी ही बढ़िया आएगी।
चला रहे हैं इसको।
इसमें भी आपका थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो चलिए मैं इसकी चमक निकाल लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको कि किस तरह का हो गया है ये। ये देखिए इस तरह की लुक हो गई है इसकी। अभी देखिए मेटेलिक लुक दिख रही है आपको इसमें, ये देख सकते हैं। अभी हमने इस पर पॉलिश नहीं लगाई है। अगर आप पॉलिश नहीं लगाएंगे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें पॉलिश मिक्स होती है। लेकिन हम आपको पॉलिश लगा के दिखा देते हैं। थोड़ी सी पॉलिश लगाने से इसमें थोड़ी शाइनिंग और आ जाएगी। ये देखिए अभी शाइनिंग बिल्कुल हाई ग्लॉस और स्मूथ फिनिश हो गई है। अगर इस पर आप हाथ भी रखेंगे तो आपका हाथ भी स्लिप कर जाएगा, इतनी इसमें फिनिशिंग होती है। तो देखिए हमने दो बूंद पॉलिश के लिए हैं और पूरी, पूरे पेंट के ऊपर इसको लगा देंगे और फिर से हमें इसको वैसे ही कपड़े से रगड़ना है। जिस तरह से हमने compound रगड़ा था उसी तरह से इसको रगड़ते रहना है जब तक कि पूरा साफ ना हो जाए, पूरी चमक इसमें ना आ जाए। तो देखिए अभी हमने इसको पूरा कंप्लीट कर लिया है और अभी आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल शीशे की तरह चमक रहा है ये, ये matalic red paint है। बाकी अगर आपका कोई नॉर्मल पेंट है तो उस पर भी आप सेम प्रोसेस से ही कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.